जवान फिल्म रिलीज होने में अभी भी तीन दिन बाकी है और रिलीज होने से पहले ही फिल्म ने धाई सौ करोर कमा लिये हैं दोस्तो आज का वीडियो बहुत इंट्रेस्टिंग होने वाली है तो वीडियो के आखडी तक बने रही है आप वीडियो को लाइक कर दीजेगा चैनल को सबस्क्राइब कर लीजेगा क्योंकि ऐसे ही लेटेस्ट नियूज हम आपके लेके आते रहते हैं दोस्तो जैसा कि आप सभी को पता है जवान फिल्म का एडवांस बुकिंग एंडियन बॉक्स ओफिस पर और और सीज में बहुत धरले तरीके से चल रही है इतना ही दोस्तो ट्रेड इक्सपोर्ट का कहना है कि इस फिल्म की पहले दिन की कलेक्शन इंडियन बॉक्स ओफिस पर 70 करोड के आसपास रहने वाली है वहीं वर्ड बाइड 125 करोड के आसपास रहने वाला है दोस्तो ये तो आने वाली ट्रेड इक्सपोर्ट की राय है लेकिन दोस कि फिल्म जो है बहुत बड़ी होने वाली है बता दे कि अब तक कोई भी ओफिसियल जानकारी नहीं आई है कि किस कमपनी ने राइट्स पॉर्चेज किये हैं दोस्तों नेट्फिक्स और जी नेटवर्क इन दोनों ही कमपनीों ने काफी भारी भारकम बोली लगा दी थी इन दोनों ही कमपनीों में से किसी कमपनी ने राइट्स पॉर्चेज किये हैं लेकिन इतना गारेंटी है कि इस फिल्म के सेटराइट राइट, डिजिटल राइट्स और म्यूजिक राइट्स को ड़ाई सो करोर रुपय में शोल्ड किया गया है हाला कि यूटूब पर आपको बहुत सारे इसे वीडियोज मिल जाएंगे जिसमें बताया गया है कि 600 करोड में बेचा गया है, किसी में बताया गया है, वो सब के सब बेबुनियाद रिपोर्ट्स हैं, दोस्तो जो रिपोर्ट्स मैं आपको बता रहा हूँ, इस रिपोर्ट्स को टाइमस ओफ इंडिया ह हुआ, या एकनॉमिक टाइमस हुआ, या फिर हिंदुस्तान टाइमस हो गया, इन सभी ने अपने आर्टिकल में चापे हैं, जिसका मैं आपको डिस्केप्शन में लेंक दे दूँगा, चाहे तो आप वहाँ जाकर भी ए रिपोर्ट्स आप देख सकते हैं, तो दोस्तो फिल्म जो है, रिलीज से पहले ही धाई सौ करोर रुपे की बिजनस कर चुकी है, मतलब कि तीन सौ करोर की लागत में बनी फिल्म, और लेडी धाई सौ करोर कमा चुकी है